आप लोग कैसे एक परफेक्ट ग्रेनेट को यूज कर सकते हो एंड उसे के साथ साथ आज के सुड़ में आपको ग्रेनेट यूज करने के ऐसी टिप्स लिए अगर आपके पास बिस्टन पैट नहीं है फिर भी आप लोग बहुती यूजफुल तरीके से ग्रेनेट को यूज कर सकते हूँ तो आप लोग उसे छोटी सी रिख्वेस्ट है वीडियो को स्टार्ट करने के पहले अगर आप चनल पर पैदी बर विसिट कर रहे हो ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना एंड बेल नोटिफिक्रिशन को आल पर सेट कर देना एंड वीडियो को भी ल एक एक एक्टिव करक्टर स्किल होने वाली है जिस करक्टर का नाम है क्लू एंड गईस इस करक्टर के एबलिटी यह है कि आपको यह बदले की लोकेशन बहुत ही इजीली बता देती है और याद रहे है यह एक एक एक्टिव करक्टर स्किल है एंड सेकंड नमर पर अपना अलवारों character का use कर सकते हो अपना third character आ जाता है जो कि अपना मुव को character होने वाला है जो कि आपके बंदे की location को mark कर दिता है और आप आप पे ग्रेंड़ को करके बंदे को easily kill कर सकते हो tip number two so कभी कभी क्या होता है आपके बंदा बहुत जादा दूर होता है और आपको थोड़ा जम करके ग्रेंड़ को फेकना है जिससे कि क्या होगा ग्रेंड़ आपका बंदे तक पहुच जाएंगा और आपके बंदा आपका easily kill हो जाएंगा तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मैंना बिना जम करके आपके ग्रेंड़ को फेका तो ग्रेंड़ वहाता है नहीं पहुच सका और अगर मैं आपके जम करके ग्रेंड़ को फेक हो तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ग्रेंड़ की जो रेंज होती है वो और भी जादा बढ़ जाती है जिससे कि आपका Grainage और भी जयाधा दूर चले जाता है tip number 3 में आपको बताने माला हो कि आपको कभी भी कहीं फे भी Grainage को नहीं फेखना है आपको Grainage बहीं फेखना है जहां पर आपको बंदी की location पता है आपको अगर बंदी की location नहीं पता रहती तो आप लोगों माहा पे लो और मोको करेक्टर बहुत ही आपकी help कर देगा तो देखो अगर आपको बंदी की location पता रहेंगी तो आपको आपके एकदम exact grind को cook करके fix सकते हो और आपका एक ग्रेंड में आपके बंदा नौक भी हो जायेंगा तो कभी भी आपको तभी grind को cook करके fix ना है जब आप लोगो को बंदी की एकदम exact location पता हो tip number 4 जो कि आपके पास अगर piston pet नहीं है तो आपको ये चीज़ बहुत ही जादा help होने वाली है अगर आपके पास piston pet नहीं है तो आप लोग उसको store से एकदम discount में भी ले सकते हो तो आपको कभी भी अगर आपके पास piston pet नहीं है तो आपको कभी भी long range की जो fight रहती है long range grind को avoid करना है आप लोगों को कभी भी grind को short range में use करना है जिससे कि आप बंदे को easily kill कर सकोंगे अगर आप try करोंगे ना कि आप long range में ग्रेंट को cook करो तो आपको वहां पर थोड़ी problem हो जाएंगी क्योंकि बिस्टन पैट के अलावा कोई पैट ऐसा नहीं है यो कि आपको help करेंगा ग्रेंट को ज्यादा दूर तक पेकने के लिए इसलिए आपको long range की fight को ज्यादा स्यादा avoid करना है आपको short range में एकदम perfect ग्रेंट कुक करके फिक देना है tip number 5 तो कभी भे एक ग्रेंट को यूज करने का उसका एक right way होता है आप में से बहुत ज्यादा तर बंदे एकदम ओपर में आके ग्रेंट को cook करते हैं और वहां पे फिकते हैं जब भी आपके सामने बंदा हो तो वहां पे आप लोग ग्रेंट को open में के cook करते हो तो आप लोग वहां पे easily बंदा आपको knock out कर देता है तो कभी भी आप लोग को एक cover में ग्रेंट को cook करना है और फिर बंदे के उपर फिकना है तो जिससे कि आप भी नहीं मरोंगे और बंदा भी आप एक ग्रेंट से पूरा डेमेज हो जाएंगा या फिर knock out हो जाएंगा आप लोग ने इस वीडियो को enjoy किया होंगा अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को like करना चाहिए को subscribe कर देना एंड वीडियो का नाइक्स टॉपिक भी आप लोग कमेंट में बता सकते हूँ एंड फिर किसे वीडियो में मिलते एक नाइट टॉपिक साथ एक नए वीडियो के साथ जबते के लिए love you guys peace out